हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. जी हां स्टूडेंट्स, हम आज आपसे बात करने वाले हैं कि आप NEET के फॉर्म को किस तरीके से फिल करेंगे और क्या ऑफिशियल वेबसाइट होगी। तो स्टूडेंट्स, आप किसी भी नज़दीकी नेट कैफे पर जाकर स्टूडेंट्स आईसीआर की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाइएगा। जी हाँ, आपको हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देते हैं। या तो स्टूडेंट्स जैसे ही आप गूगल पर जो NEET टाइप करते हैं तो स्टूडेंट्स सबसे ऊपर ही आपको एक इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, national eligibility cum entrance test NEET India, ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा इंटरफेस। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स तो आपको सबसे नीचे आना है NEET यूजी 2023 रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर लिखा है कैंडिडेट एक्टिविटी। इस पर स्टूडेंट्स आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये परमिशन मांगेगा कि आपको हम दूसरी वेबसाइट पर पहुंचा रहे हैं। तो जैसे स्टूडेंट्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट्स आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों को सबसे पहले क्या करना होगा, एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। जैसे स्टूडेंट्स आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपको स्टूडेंट्स ये सारी जानकारी भरने के लिए देगा। जैसे आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको बता रहे हैं कि भाई आपको इस फॉर्म को भरने के लिए जो है वो सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ लग रहे हैं। यदि स्टूडेंट्स आप जनरल ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एनसीएल से यदि बिलोंग करते हैं तो आपको सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे। एससी एसटी या स्टूडेंट्स आप जो हैं वो हैंडीकैप्ड हैं या स्टूडेंट्स आप थर्ड जेंडर हैं तो आपको स्टूडेंट्स वन थाउजेंड रुपीज़ इस फॉर्म को भरने के लिए लगेंगे। ये सारी जानकारी दे रहा है। यदि स्टूडेंट्स आप आउटसाइड इंडिया के हैं, इंडिया से बाहर से यदि आप बिलोंग करते हैं तो आपको नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ इस फॉर्म को फिल करने के लिए लगेंगे। सारे इंस्ट्रक्शन को आपको पढ़ना है स्टूडेंट्स, नेट कैफे से ही फॉर्म फिल कीजिएगा आप लोग। इसको रीड करने के बाद में यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी दिए गए हैं, आपको पासवर्ड भी बनाना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स तो I have downloaded the information bulletin, इस पर आप ठीक है क्लिक करके यहाँ पर हेयर, ठीक है, क्लिक here to proceed पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे स्टूडेंट्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको अब आपकी जो है वो जानकारी यहाँ पर फिल करना होगा। तो जो भी आपका नाम है स्टूडेंट्स, तो आप अपना यहाँ पर जो भी नाम लिखना चाहें, ठीक है, जो आपकी टेंथ की मार्कशीट में स्टूडेंट्स उस तरीके से आपको यहाँ पर अपना नाम, ठीक है, आपके फादर का नाम, जो भी स्टूडेंट्स आपके फादर का नाम है, ठीक है, तो स्टूडेंट्स उसको आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, फिल करना पड़ेगा। तो बोले यस सर बिल्कुल ठीक है। जो भी आप अपना नाम है, ठीक है, अपना नाम, फादर का नाम, जो भी डिटेल आपको फिल करना है वो आप यहाँ पर फिल करिएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर जो है वो सारी जानकारी को फिल करना होगा। तो स्टेप बाय स्टेप आप चले जाइए। जो भी डेट ऑफ बर्थ स्टूडेंट्स आप लोगों की, उस डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पर फिल करना होगा, ठीक है। जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप लोगों की, डेट ऑफ बर्थ आपको पता है, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको आप स्टूडेंट्स यहाँ पर जो है वो फिल करेंगे। बोले यस सर बिल्कुल ठीक है, डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। फिर आपका स्टूडेंट्स कैटेगरी जो भी है, मेल फीमेल है, ठीक है, आप कहाँ से, इंडिया से हैं या आप फॉरेन कंट्री से बिलोंग करते हैं। पहचान के लिए स्टूडेंट्स आप लोग जो भी, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स लेना चाहें वो ले सकते हैं। जैसे स्टूडेंट्स आपको क्या लेना है, बैंक पासबुक लेना है, या स्टूडेंट्स आपको आधार कार्ड लेना है, टेन ट्वेल्थ की मार्कशीट आप लेना चाहते हैं, या जो भी आपके पास में डॉक्यूमेंट्स है वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो आप बैंक पासबुक ले सकते हैं या आप आधार कार्ड ले सकते हैं, ठीक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लेंगे स्टूडेंट्स उस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप राशन कार्ड लेते हैं, बैंक पासबुक लेते हैं, इसके बाद में स्टूडेंट्स उसकी डिटेल भी आपको जो है वो यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। जैसे बैंक अकाउंट नंबर है तो वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है।
जो भी आप लिखना चाहें, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स लगाना चाहें, आधार कार्ड लगाना चाहें तो आप यहाँ पर आधार कार्ड लगा सकते हैं। जो भी वैलिड आइडेंटिटी है आपकी उसको भी लिख सकते हैं। जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है फिर आप यहाँ पर आधार कार्ड नंबर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको जो है वो अपनी सारी जानकारी को यहाँ पर फिल करना होगा। तो आधार कार्ड लेना चाहें तो आधार कार्ड लिख सकते हैं आप, ठीक है, इस तरीके से। फिर स्टूडेंट्स आपको जो पता है आपका कि भैया आप कहाँ रहते हैं तो पूरा पता आपको लिखना जो आपके आधार कार्ड में दिया गया है। बोले यस सर बिल्कुल ठीक है, जो भी पता दिया है हमें वो आप लिखेंगे। जो भी आपका पता दिया है उसको आपको यहाँ पर क्या करना होगा स्टूडेंट्स, फिल करना होगा। यदि स्टूडेंट्स आप ऑप्शनल में कुछ रखना चाहें तो आप ऑप्शनल में रख सकते हैं, या आपको यही एड्रेस जो है वो कॉपी पेस्ट करना है तो जो भी आप, ठीक है, डिटेल में लिखना चाहें, ठीक है, लोकेलिटी में आप कहाँ रहते हैं तो जो भी आपको डिटेल में लिखना है एड्रेस में आप वो अपने और एड्रेस में लिख सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं, आपका स्टेट कौन सा है, आपको अपने स्टेट की भी जानकारी देना पड़ेगा कि भैया हम कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो वो सारी जानकारी को आपको यहाँ पर स्टूडेंट जो है वो फिल करना है, ठीक है। जिला कौन सा है आपका, डिस्ट्रिक्ट भी आपको यहाँ पर बताना है। तो ये आपकी जो नॉर्मल जानकारी इसको आपको फिल करना है। पिन कोड क्या लगता है हमारा, तो वो पिन कोड स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर फिल करना है। मोबाइल नंबर यदि आप देना चाहें तो अपना मोबाइल नंबर आपको देना है जिस पर व्हाट्सअप भी चले, ठीक है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको E-mail एड्रेस, यदि आप यहाँ पर E-mail एड्रेस देना चाहें तो आप E-mail एड्रेस भी दे सकते हैं, ठीक है। मोबाइल नंबर की यहाँ पर आपको कंफर्म करना, पुष्टि करना है। चलिए इसके बाद में आपको क्या देना स्टूडेंट्स, E-mail एड्रेस देना, जो भी आपका E-mail एड्रेस है उसे आप यहाँ पर दे सकते हैं। E-mail एड्रेस भी करेक्ट दीजिएगा, ठीक है। सभी के पास में आज के समय में E-mail एड्रेस होता है क्योंकि स्टूडेंट्स इसी पर आपका जो है वो मैसेज आता है, ठीक है। तो आपके पास में करेक्ट E-mail एड्रेस होगा उसे आप फिल करिएगा। इसको कंफर्म करना है स्टूडेंट्स तो इसी को आप कॉपी पेस्ट नेट कैफे जाकर ही कीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको बेटर जो है, ठीक है, वो सिक्योरिटी मिले कि भाई हाँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी जो है वो सारी सही है, तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। चलिए जो भी फोटो आप अपलोड करेंगे स्टूडेंट्स वो लगभग एक महीने पुरानी ही फोटो आपको अपलोड करना है, उससे ज़्यादा पुरानी फोटो अपलोड मत कीजिएगा। फोटो में अपना स्टूडेंट्स दोनों जो आपके कान है वो दिखाई दें, बिल्कुल आप एचडी क्वालिटी में फोटो पासपोर्ट साइज की बनवाइएगा, उसमें अपना नाम और स्टूडेंट्स उसमें आपकी डेट होना जरूरी है। तो स्टूडेंट्स नाम और डेट वाली ही फोटो आपको लगाना है, बिना नाम और डेट वाली फोटो नहीं लगाना है। यदि स्टूडेंट्स कोई अल्टरनेट नंबर आप देना चाहें तो वो दे सकते हैं। छिंदवाड़ा लिख लेते हैं, जो भी आपकी सिटी है। सारी जानकारी स्टूडेंट्स आपको फिल करना है। जैसे आप स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो सेम एज प्रेजेंट एड्रेस में कहा है वो सारी जानकारी आपकी आ गई है, ठीक है। तो इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। तो पासवर्ड स्टूडेंट्स आपको कुछ इस तरीके से दे रहा है कि भैया कम से कम मिनिमम आपके जो है वो एट कैरेक्टर तो होना ही चाहिए कम से कम। तो स्टूडेंट्स पासवर्ड आपको काफी स्ट्रॉन्ग बनाना है, स्टार है जैसे कुछ बना के, और ये पासवर्ड आपको नोट करके भी रखना है, घुमाना नहीं। जितने बार पासवर्ड आप ट्राई करोगे, ठीक है, उतने बार आपको कॉपी में लिख लिख के रखना है, ठीक है। तो एक रफ कॉपी आप साथ में कैरी करके रखिएगा, नेट कैफे में कोई पेज ले लीजिएगा, उस पर स्टूडेंट्स आप लोग हर बार पासवर्ड बना बना के रखें। पता चले आपने पासवर्ड बना दिया, ठीक है, थोड़ी देर बाद भूल गए क्या बनाया था, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है आपको। तो पासवर्ड स्टूडेंट्स आपको काफी स्ट्रॉन्ग बनाना है, ठीक है।
तो पासवर्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाइएगा, स्टार हैश भी लगा दीजिएगा, ठीक है, जो भी आप लगाना चाहें। और स्टूडेंट्स इस तरीके से आपको फिर क्या करना है, कुछ आपकी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप देना चाहें कि which is your favourite books, books पर देना चाहें, या स्टूडेंट्स आपके स्कूल का नाम से आप देना चाहें, या नेबर, ठीक है, आपके पेट नेम को देना चाहें, तो कोई भी आप स्टूडेंट्स यहाँ पर जो है वो, ठीक है, सिक्योरिटी आंसर दे सकते हैं भैया फेवरेट बुक कौन सी है आपकी, ठीक है, या स्टूडेंट्स आपका फेवरेट पेट है उसका नाम क्या है, या स्कूल आपका फर्स्ट जो स्कूल है वो क्या है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जैसे हमारा केवी है तो केंद्रीय विद्यालय हमने दे दी है, जो भी आप लिखना चाहें। फिर स्टूडेंट्स सिक्योरिटी पिन भी आपको ये देना, जो कैप्चा आपको ये नीचे लिखा गया है, ये स्टूडेंट्स आपको एज इट इज यहाँ पर जो है वो फिल करना है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स सारी जानकारी भरने के बाद में, ठीक है, टोटल आपको इन्फॉर्मेशन देने के बाद में इस पर सबमिट आप जैसे ही करेंगे तो स्टूडेंट्स आपके पास में क्या आ जाएगा, तो सर हमारे पास में जैसे हम इसको सबमिट करेंगे तो एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो जाएगा, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म आपका तो पता है क्या है, तो एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो जाएगा। यहाँ पर वो जो एप्लीकेशन नंबर आएगा आपका, ठीक है, उस एप्लीकेशन नंबर को स्टूडेंट्स हम इस तरीके से फिल कर देंगे। जो आपने पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को आप यहाँ पर इस तरीके से जो है वो फिल कर देंगे। फिर सिक्योरिटी पिन ये जो आपको दिया गया है, सिक्योरिटी पिन यहाँ पर आपको दिया गया है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, तो बोल सर इसके बाद में हमें, ठीक है, जैसे आप साइन अप करेंगे तो स्टूडेंट्स आपको सारी जानकारी फिल मिल जाएगी आपको, ठीक है। सिर्फ क्या करना है, पेमेंट करना है और इस तरीके से आपका फॉर्म जो है वो फिल हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे ऑनलाइन पहले रजिस्ट्रेशन करना है, आपका एप्लीकेशन फॉर्म जनरेट हो जाएगा, फिर स्टूडेंट्स आपको फीस पे करना है। तो ये किसी भी नेट कैफे पर जाकर स्टूडेंट्स आप फिल कीजिएगा, करंट की ही फोटो लगाइएगा, डेट उसमें प्रॉपर होना चाहिए, सिग्नेचर भी स्टूडेंट्स आपको प्रॉपर तरीके से करना है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आप लोग जो है वो अपने NEET के फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और यदि स्टूडेंट्स आप NEET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से स्टूडेंट्स आप ऑनलाइन प्रिपरेशन कर सकते हैं, जिसमें स्टूडेंट्स आपको थ्री आवर्स की लाइव क्लासेस मिलेंगी, प्लस पूरा NEET का जो कोर्स है वो आपको वन टाइम में ही HD quality recorded video lecture मिल जाएंगे। इसमें आपको कोचिंग के नोट्स, कोचिंग के books, practice set, test series, model question paper, P Y Q, full course with revision आपको करा के दिया जाता है। संडे टू संडे आपके लाइव टेस्ट होते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको ए टू जेड प्रिपरेशन करवा के दी जाएगी। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो जरूर कांटेक्ट कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर 9407384042 पर। मिलेंगे फिर ऐसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.